श्री गनेशाय नमहा नमशकार दोस्तों ये राशी फल चंदर राशी पर आधरीत है चंदरमा मन का कारक है हमारे मन और मश्तिश्क पर चंदरमा का गहरा प्रभा होता है हमारे रोज की जीवन में चंदरमा की वज़े से हम काफी बदलाव महसूस करते है और आज आपकी कुंडली में चंदरमा की पोजिशन काफी अच्छी है जी हाँ चंदरमा इस दिन आपकी कुंडली में दूसरे भाव में रहेंगे यानि धन भाव में रहेंगे ये दिन आपके लिए सफलता लाएगा आपके अटके हुए काम पूरे हो जाएगे मन पसंद रहेगा, खुशनुमा माहोल रहेगा, नोकरी में और बिजनेस में दोनों जगे आपको लाभी लाभ मिलने वाला है जी हाँ धनभाव में चंद्रमा होने से आपको धन की प्राप्ती हो सकती है, आपके बिजनेस में मुनाफा होगा, आपको हर तरह से लाब होने की संभावना है इस दिन पैसों का लेंदेन करना आपके लिए फायदे मन रहेगा, अगर कहीं निवेश करना है तो जरूर कीजे, आज का निवेश आपको अच्छा फायदा दिला सकता है ये दिन आपके परिवार वालों के साथ मज़े में बितेगा, जी हाँ, दूसरा घर कुटुम्ब का स्थान भी माना जाता है आपके परिवार में इस दिन कोई छोटा मोटा फंक्शन भी हो सकता है पारिवारिक सुख के मामले में आज का दिन बहुत अच्छा है आप अपने परिवार को वक्त दे पाएंगे अगर इस दिन आप थोड़ा वक्त निकाल सके अपने परिवार के लिए तो परिवार के साथ एंजॉय करे घूमने फिरने जाए तो बहुत अच्छा रहेगा सेकंड हाउस आपके कुटुम्ब से परिवार से और धन से जुड़ा हुआ है ग्रहुं की पोजीशन आपके ही फेवर में होने के कारण पारिवारिक वधन के मामले में काफी लाब मिलने वाला है अगर किसी से मनमुटाव या तकरार है तो आज रिष्टे अच्छे बनेंगे बिजनेस में मुनाफ़ा वधन प्राप्ति के मोके मिलेंगे धन प्राप्ति के नए नए रास्ते भी इस समय में मिल सकते है स्टूडन्स के लिए भी ये समय बहुत अच्छा रहने वाला है स्टूडन्स इस दिन अच्छी एकागरता से पढ़ाई कर पाएंगे पढ़ाई करने में मन भी लगेगा विद्यारतियों को आज अपने फ्यूचर के लिए प्लानिंग करना अच्छा रहेगा जी हाँ अपने फ्यूचर के लिए प्लानिंग करने के लिए ये दिन बहुत बढ़िया है प्लानिंग जरूर करें अगर कोई exam है किसी competitive exam की त्यारी में जुटे है तो समय आपके साथ है बिलकुल चिंता ना करे विदेश जाने के मोके भी इस समय में आपको मिल सकते है या विदेश से धन कमाने के मोके भी इस समय में आपको मिल सकते है तो मोकों का फाइदा जरूर उठाए अगर personal life की बात करते है, love life की बात करते है, तो love life के लिए ये दिन बहुत अच्छा रहेगा, अपना प्यार व्यक्त करने के लिए ये समय अच्छा है, married life में मदूरता रहेगी, पार्टनर एक दुसरे को अच्छे तरीके से समझ सकेंगे, अडचने या तकरार दूर होती सफलता मिलने की पूरी संभावना रहेगी, आज का दिन प्रसन्यताव आनन से भरपूर रहेगा, इस वज़े से दिन का पूरा लाव उठाए, दिन को पूरी तरे से enjoy करने की कोशिश जरूर करे, अगर स्वास्त की बात करते हैं, तो इस दिन स्वास्त से जुड़ी कोई भ अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक जरूर करे, दोस्तो ये राशी फल चंद्र राशी पर आधरित है, लेकिन कभी कभी हमारी परसनल कुंडली में बाकी ग्रहों की पोजिशन कुछ इस तरह की होती है, कि आपके राशी पल परिणाम में बदलाव दिख सकता है, इस व्यक्ति को अपने जीवन में सफल होने के लिए मेहनत के साथ साथ भाग्य का साथ होना भी बहुत ही आवश्यक होता है, अगर व्यक्ति का भाग्य उसका साथ देता है, तो कम मेहनत में ही अधिक सफलता प्राप्त होती है, परन्तु कई बार ऐसा देखा गया है कि व्यक्त गटित होती है जिसकी वजह से उसको बहुत सारी परिशानियों का सामना करना पड़ता है और इस स्थिती में व्यक्टी को बिलकुल भी समझ नहीं आता कि ऐसा क्यों हो रहा है दरसल आपके घर में ही कुछ ऐसी चीजे होती है जो हमारे भागय को प्रभावित करती है हमारे ज परन्तु हम उसको नहीं देख पाते इन चीजों से हमारे घर में और हमारे जीवन में नकारत्मक्ता फैलती है जिसकी वजह से हमें नुकसान उठाना पड़ता है जिसकी वजह से हमें भारी नुकसान उठाना पड़ता है हम पूरी तरह से कंगाल हो सकते हैं दोस्तों काफी लोगों को इस तरह की आदत होती है कही से भी बाहर से आते है कही भी जूते चपल फेक देते है कही पर भी उतार देते है कुछ-कुछ लोग तो घर के एंट्री के में डोर के सामने ही जूते चपल डायरेक्ली उतार देते है दोस्तो ध्यान रखे, जूते चप्पल हमेशा साप सूत्रे रखे और उनको उनकी जगए पर रखे, उनके लिए एक स्थान बनाए उस स्थान पर रखे, अगर कोई व्यवस्था उनके लिए की है तो बहुत ही अच्छी बात है, वहा पर उन्हें रखे साप सुत्रा रखे जूते चप्पलों को उनकी जगे पर कुछ इस तरह से रखे को वो देखने में भी अच्छी लगे अगर वो चीजे देखने में अच्छी लग रही है तो फिर उनसे निगेटिव एनरजी उत्पन होने की संभावना बिल्कुल भी नहीं रहेगी साथ ही दोस्तो एक और बात है जिस पर आपको ध्यान देना बहुत जरूरी होता है हमारे घर के चप के उपर जिन चीजों का हमें काम नहीं होता है उन्हें हम घर के चप के उपर रख देते हैं ऐसा करते करते देखेंगे तो घर के चप के उपर कबार जमा दिखता है जी हाँ जो चीजे हमें लगता है आगे जाके हमारे काम में आ सकती है वो हम घर के उपर रख देते हैं लेकिन वो चीजे तो काम में नहीं आती हमारे जीवन पर वो चीजे बहुती गहरा निगेटिव एफेक्ट डालती है इस वज़े से घर के चछत को पूरी तरे से साप लग दिया जाता है वो जगाई ऐसी है कि सामान को खीची लेती है वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ सामान मिलेगा ही अगर हम सीडियों के नीचे सामान रखते हैं तो हमारी उन्नती होना बहुत ही मुश्किल है साथ ही दोस्तों अगर आपके घर में ऐसी कोई चीज इत्या दी तो आप इन सामानों को अपने घर से तुरंती बहार निकाल दीजिए वरना इससे आपको बहुत बड़ी परिशानी हो सकती है आपको ये चीजे कंगाल बना सकती है तो घर में ऐसी चीजों का मौजुद होना शुब नहीं माना गया है इससे धनकी देवी माता ल और छोटी छोटी बातों पर गुस्सा आने लगता है आप जो भी कार्य करते हैं उसमें आपका मन नहीं लग पाता है इस व्यक्ति का जीवन घर में मौजूद इन चीजों की वज़े से अंदकार में डूबने लगता है इसलिए आपको घर में बिना काम की चीजे कूडा हैं इससे आपके अच्छे दिन भी बूरे दिनों में बदल सकते हैं क्योंकि मकडी अपना चाल शिकार को फसाने के लिए बनाती है हर एक चीज हमारे घर की हम पर प्रभाव डाल रही है तो इन चीजों को ध्यान में आपको रखना होगा तो दोस्तों कुछ ऐसे चोटे करें धन्यवाद